असलामों अलेकुम फ्रेंड्स मैं खान नाजमी शरीफ वेलकम टो एफेच्टू क्लासिस जी हाँ फ्रेंड जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि अभी टैट के एक्साम में जिस पैटर्न के कोशन आ रहे हैं जिस लेवल के कोशन आ रहे हैं उनकी जिनके भी एक्साम है उनको फायदा हो तो देखिए ये वीडियो जिनका एक्साम कल है वो भी जरूर देख कर चाहिए क्योंके कल इसकी वज़े से आप लोगों को बहुत सारा आइडिया आ जाएगा कि डिफिकल्टी लेवल क्या है और आप वही साबसे आपका माइंसेट क पर आपको जो है ये डर ना लगे या आपको जो है डर की वज़े से जो आता है वो भी आप भूलना जाए इसके लिए पहले से खुद को प्रिपैर करिए कि हाँ इस ट्राइप के कोश्यन आने वाले हैं ऐसे मुझे फेस करना है तो मैं इसको इस तरह से फेस कर सकती हूँ कर सकता हूं यह सारी चीज़ें आपको पहले प्रिपैर करकी जानी है तो इसके लिए आपको यह जाना जरूरी है कि कोश्यन का डिफिकल्टी लेवल कैसा है यह किस ट्राइप के कोश्यन आ रहे हैं देखिए अभी तक हमने जो एक्जाम ले रही है इसके लिए पिछले जो लिए हैं उन एक्जाम के कोश्यन को हम यहां पर सॉल्व करके देख सकते हैं उन कोश्यन को हम प्रैक्टिस कर सकते हैं ताके हमको आइडिया आ जाए कि कोश्यन का फॉर्मिट कैसा है पेपर कैसा आ रहा है कितने लेंदी कोश्यन है डिफिकल्टी लेवल क्या है क्योंकि आ प्रिलिमिनरी एक्जाम था ये 2016 में तो उस कोशन को आज जो है हम यहाँ पर स्वाल करेंगे ताके आपको आइडिया आ जाए कि यह जो कोशन है किस लेवल के पूछे जाते हैं इनका डिफिकल्टी लेवल क्या है जैसा कि स्टूडन से सुनने में आया है जिस टाइप के कोश मैंने यह कुशन को जब एनलाइस किया यह चौशन पेपर को तो मुझे सेम तूसेम वैसा ही फॉर्मेट जो है इस पेपर में देखने को इसलिए मैंने यह पेपर उठाया और इस पेपर का सुलूशन में आज आपको बताऊंगी इसमें डिफिकल्टी लेवल कैसा है कोशन करके जरूर बताना ताके आगे की जो स्ट्राटेजी है मैं उस तरह से बना सोक और आगे वाले एक्जाम के लिए जो स्टुड़न्टे उनको help कर सको मेरी पूरी कोशिश है कि मैं जितना हो सकता है उतनी ज्यादा help कर उतनी ज्यादा आपको जो है एक्जाम तक अच्छे इसक सेंटेंस है और ऐसे आपको 5 सेंटेंस को रिया जाता ताथ और उसको आपको रियाररेंच करना होता था लेकिन वो सेंटेंस थे और आपको पता थी तो हम आसाने से उनको जो है नंबरिंग दे देते थे लिकिन यहां पर कुछ पैरेग्राफ दिया गया है एक लाइन में दो से तीन सेंटेंस ऐसे आपको ऐसे पांच सेंटेंस को रियारेंज करना है तो चली हम स्टार्ट करते हैं टाइम वेस एक्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टन कोश्चन आज की वीडियो में होने वाले वीडियो कितना भी लेंदी हो आपको पूरा देखना है ओके देखिए कुछ इस तहरा से कोश्चन है इंगलिश का अगर हम रियारेंज का कोश्चन देखे तो बिलकुल इसी त सेंटेंस दिए गए हैं कितने हैं देखिए ये एक दो तीन चार पांच और छे सेंटेंस लेकिन इस शेंटेंस में अगर आप लाइन देखे तो कितना हैं देखिए ओं टू तू त्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टेंदिकिए आपको नजर आ रहा है यहां पर 10 L है यहां पर है तो चलिए हम लोग क्या करते हैं भी पहले इसको पढ़ लेते हैं पहले आप पूरा जो है पूरा जुटनी भी सेंटेंस दिये गहें अच्छे से उसको एक बार आप बीजिये सुकुन से आप एक बार उसको पढ़ लीजिए उसको समझने की कोशिश कीजिए और फिर आप जो इसको रियारेंज करिए तो पहले हम कोशन को पढ़ लेते हैं देखिए इसके बावजू जो भी फैसिलिटीज दी जाती थी वो अप टू दा मार्क नहीं थी वो तरी अच्छी नहीं थी इसके पहले अगर देखा जाएं तो 2336 लोगों पर एक बैट की कैपिसिटी थी और अब 833 पर एक की कैपिसिटी थी इंडिया ने जो है पबिक सर्विसें के अंदर एक्सपांशन किया है इस आउट अफ एवरी टैन होस्पिटल इन देवलप स्टेट इडिड नोट प्रवाइट इंटेंसीव केर एंड कॉर्टर ओफ देंस्ट्रोगल विट इशू लाइक सैनिटेशन एंड ब्रेनेज यान अगर हम मिसाल के तो पर अगरम देखेंगे तो सिक्स आउट अफ एवरी टैन होस्पिटल यानि दस में से छे होस्पिटल जो लेस्ट डेवलप स्टेट है जैसे जो कम तरक्की आफ्टा जो रियासते हैं वहां पर इतना केर या इतनी जो है एहतियात नहीं बढ़ती जाती अगर हम देखें तो जो गोवा के अंदर जो गवर्मेंट होस्पिटल ते वहां पर बैट की कैपिसिटी कितनी थी? वन बैट की कैपिसिटी अगर हम देखेंगे तो 614 यानि अगर 614 पेशेंट एक साथ आते हैं तो सिफ एक बैट अवेलेबल होता होता है वहां पर इतनी कम कैपिसिटी उसकी है और अगर वही बात हम बिहार की करे तो 879 के उपर जो है एक बैट की कैपिसिटी थी और लास्ट कुश्चन देखी क्या है हावेवर एज लैंसेट पॉइंट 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 पॉइंट्स आउट इस अवेपिलिटी ऑफ बैट हैं इन इक्वेटेबली डिस्ट्रिबिटेड विदिन अ कंट्री और अगर हम यह भी देखेंगे यह जो बैट की यहां पर इन इक्वेटेज नहीं है यहां से हमको लगता है कि पैरेग्राफ की शुरुआत हो रही है उके यह पहला जुमलाएंगा जिसे इंडिया ने जो है पॉब्लिक सर्विस में एक्स्पांशन किया तो यहां आ गया हमारा पहला हम इसको लिख लेते हैं यहां पर सी हमारा पहला आ गया आप इसको नोट डाउन कर लीजिए और यह पैरग्राफ की भी स्क्रेंशॉट ले लीजिए आप क्योंकि कोशन काफी लंदी है ऑप्षण जो भी में सवाल वो इसके नीचे आने वाले है तो आप इसका ले लिजिए और इसको आप फिर रेफर कर सकते हैं उसके बाद क्या कह रहा है देखिए उसके बाद वाला कौन सा सेंटेंस आ सकते है तो उसके बाद आएगा फूर इंस पर एक बैट की कैपेसिटी ती जबकि पिछले डेकेट में अगर हम देखेंगे पिछली दहाई में अगर हम देखेंगे तो यह जो है इसने इंप्रूमेंट किया है तो इसके बाद जो आएंगा यहां पर भी आएंगा इस तरह से आपको पैसे समझ के चलना होगा और अब इसके बैश फिर चार से पाँच कुश्चन आपके आते हैं तो आप ऐसको सुखोण से करिए इसको इसकी पना करिया यहां जिसके बैस बीर जादा देदी जाब झाल्या तो आपके आज आ Cube तो उतने आपके जो है मार्क्स में इंप्रूमेंट होगा चलिए नेक्स देखते हम क्या सकता है नेक्स देखें यहाँ पर आ सकता है कैसे के अनिकवले मतब तरक्की करने के बावजूद भी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर चौते नंबर पर उसके बाद अगर हम देखेंगे फिर कुछ एक्जांपल दिये गए हैं यहाँ पर यहाँ पर यह डी वाला फॉर एक्जांपल वाला आजेगा कि सिक्स आउट ओफ एवरी टैन हॉस्पिटल इंद लेस्ट डेवलोप इस्टेट मतब इस्टेट की बात हो रही नहीं यहाँ पर एफ वाले सेंटेंस पे हमने आएंगा अपार्ट फॉर्म दिस अल्मुस्ट आखरी में ही ज्यादा तब होता है तो इन सबके बावजूद दक्यार प्रोवाइड इन दीस फैसिलिटीज इस आल्सो नौट अप टूदा मार्क नहीं है यानि वह इतनी अच्छी नहीं है तो यहाँ पर फिर आजेगा तो आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आपको इसी अरेंजमेंट जो आपने एक बार पैरेग्राफ करके कर लिए इसके ओपर आपको तीन से चार कोशन है देख लेते हैं एक से पांच देके पांच कोशन पूछे गया इसके उपर तो चलिए मेंन कोशन की तरफ हम आते हैं मैं फिर से एक बार यहां पर आपको जो है इसकी जो सीक्वेंस है वह यहां पर मैं आपको लिकर दे देती हूँ ताकि आपको भी देखने में आसानी हो जाए ओके तो इसका सीक्वेंस हम देखते क्या देखे थे हमने यहां पर सबसे पहले सी वाला आया था फिर भी वाला तो इसका दिखिया आंसर भी दिया गया option number two जो है सी इसका सही answer है next देखिये which of the following should be the fifth sentence after rearrangement आप चाहे तो answer verify कर सकते है जो sequence मैंने यहाँ पर लगाई हूँ तो इस बेस पर आपको समझ में आ जाएगा कि जो मैंने rearrangement किया है वो सही है या नहीं है इसके लिए मैंने answer वाली ही जो है PDF ली हूँ यहाँ पर ताके verify हो जाए ओके तो which of the following should be the fifth sentence after rearrangement तो पांचवी नंबर पर कौन सा है one two three four and five डी है तो यहाँ पर दीकिए option number two डी दिया गया इस तरहां से दिखिए यह दो सवाल हमारे हो गए आगे हम और देखते हैं सवाल आगे फिर से मैं यहाँ पर आप पूरा कुशन में पढ़िए फिर सिफ पोशन में यह देखिए कि क्या क्या में पूच अगया तो second sentence कौन सा है तो second sentence भी है option number two यहाँ पर fourth sentence कौन सा है fourth sentence हमारा देखिए तो हम यह है यह वन नंबर का जो है यहाँ पर इसका answer है देख लेते हम देखिए वन नंबर का इस इसका सही होगा तो देखिए पांच मांक का सवाल आपका solve हो गया देखिए explanation में मुझे बारा से तेरा मिनट लगे जब आप खुछ से solve करेंगे तो आप चार से पांच मिनट यह दो-तीर मिनट में आप इसको solve कर सकते है नेक्स कुशन देखिए क्या है बाकि जो पैसेज के कह रहा है in these questions read the sentence to find out whether there is any grammatical error देखिए यहां पर क्या कह रहा है grammatical error हमको यहां पर find out करना यानि आपको उन्होंने एक hint दे दिया कि जो भी error होंगा वो grammatical में होंगा यानि tense में हो सकता है preposition में हो सकता है article में हो सकता है जो grammar से related basic basic बात है या आपको यहां पर मालूम होना बहुत जरूरी है the error if any will be in one part of the sentence mark the part with the error as your answer यानि जिस भी part में error है वो आपको सिलर करना है if there is no error mark no error as your answer अगर कोई भी error नहीं है तो आपको इसको no error करना है अब देखिए यहां पर उन्होंने एक point दिया है कि कि किस चीज़ को आप error नहीं मानेंगे punctuation को आप error नहीं आपको यहां पर find out करनी है अब देखिए sentence क्या है पहला just a minute पहला sentence क्या है the progress of the southwest monsoon is relatively slow as it is not getting a favorable system for move forward no error अब देखिए for जब आता है यहां पर इसमें error है चौते sentence के अंदर के जब यहां पर अगर for आया तो for moving आ जागा यानि verb में यहां तो ing चाहिए और अगर move आया तो यहां पर for की जगा to आना चाहिए फिर यहां पर grammatical error है यहां पर four की जगा to आना चाहिए ता proposition का error है यहां पर to move forward तो इसका जवाब होंगा चौता ओके इसका क्या जवाब होंगा चार जो है number पे error देखिए option की तरह से द sentence इसका number 3 है और यह जो for move forward इसका number 4 है और no error का number 5 है तो आपको यह भी चीज़े याद रखने है अगर इस sequence में आपके sentence आते है तो यहां पर 4 में जो है यहां पर mistake है अब उसके बाद अगला question देखते हैं हम लोग क्या है authorities have derived request for private hospitals care to the to the accused no error तो यहां पर आपको नज़रा रह है देखिए authority have derived request for private hospital तो देखिए यहां पर कहा हमको error नज़रा रहा है to the accused क्यूंकि द जो है यह हमेशा सूपर लेट यह किसी special चीज़ के साथ लगता है article तो यहां पर जो है और यहां पर भी चौती ही sentence के अंदर error हमको नज़रा रहा है तो इसका answer हम लोग देखिए देख तो देखिए यहां पर two के साथ मैंने कहा था कि ing जो है यह for creating आएंगा या to create आएंगा तो the drive intended to create an awareness या for creating an awareness इस तरह से आता है तो यहां पर first वाले में जो है error है next question देखिए क्या है gold continued its rising streak for the fourth stress session to reclaim the just a minute आदा sentence नीचे है देख लेते हम लोग फिर से the gold continued its rising streak for the straight session to reclaim the psychologically significant 30,000 mark and no error तो यहां पर जो है यहां पर भी first sentence के the mistake है gold continuing its rising streak तो यहां पर tense की mistake है तो इस तरहां से जो है आपको error आपको find out करना है तो आपको error कैसे find out करना है grammatical error ही ज्यादा तर होंगे इसके लिए आपको grammar की basic knowledge होना बहुत ज़रूरी है tenses की knowledge आपको ज़रूरी है यहां पर article की knowledge proposition की knowledge कौन सा proposition कहां पर इस्तिमार होता है अगर यह तीन चीज़ें आपकी पक्की है यह concept आपकी clear है तो error आप आसने से find out कर सकते क्योंकि ज्यादा तर error article से related आता है या तो फिर tense related आएंगा या तो फिर आपको जो है proposition से related आएंगा तो यह चीज़ें आपके पास वक्त है अभी तो आप यह चीजों को अच्छे से पढ़ लीजिए नेक्स देखिए क्या है the system which keeps a record for personal and professional details of all community members was hacked no error देखिए यहां पर भी जो है grammar mistake है यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर देखिए the system which keeps यहां पर क्या आने चीज़े तो दिखिए the system which ओके the system which यहां पर keeps की जगा kept आना चीज़े तो क्योंकि जो sentence यह past tense का है तो the system which kept a record for personal and professional details of all community members was hacked okay तो यहां पर जो है tense की mistake है तो यह आपको पैचानते आना चीज़े इसके बारे में इसकी strategy भी मैं एक वीडियो बनाऊँगी कि कैसे आप जो है find out करेंगे कि क्या यहां पर grammatical mistake है यहां पर article की mistake है तो यह इसकी मैं एक वीडियो के अंदर सारे जो है error वाले question और इसकी concept इ अगर आपका grammar के उपर पकड़ है आपका grammar अच्छा है तो फिर आप find out करिए तीन चीज़े आप देखिए tense आप article देखिए और proposition देखिए यह तीन चीज़ों पर ही ज्यादा तर error पूछे जाते हैं आपने अगर TET का exam दिया है महा TET तो उसमें भी यह question आता था महा TET के अ important topic exam में पूछे जा रहे हैं जिसे statement and conclusion के ओपर question पूछा जा रहा है तो देखिए आप exam के अंदर यह सारी चीज़े डीटेल ना पढ़ते बैठे क्योंकि इसके लिए आपको पता है आप नीचे के main question देखिए किस type के question है conclusion क्या है या में जो statement और conclusion वाला question है या फिर inequality वाला question आप सिफ main question की तरफ जाए यह सारी चीज़ें आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है जो ओपर information दी जाती उसमें आपका time काफी चला जाता है आप main question की तरफ आइए आप यहाँ पे देखिए 4 option हमको दिये गए है option number 1 if only one conclusion is true option number 2 if either conclusion 1 or 2 is true option number 3 if only conclusion second is true option number 4 if neither conclusion 1 nor 2 is true और option number 5 if both conclusion 1 and 2 are true तो यह किसके base पर करना है तो देखिए यह नीचे information दी गई है इसके base पर जो है आपको यहाँ पर यह करना है तो देखिए कैसे करेंगे आप लोग इसको देखिए यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर दिया गया है G greater than or equal to R, R greater than O, O greater than and equal to S यह एक यहाँ पर sentence complete हो गया ओके इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते है Y less than O, O less than and equal to F अब यहाँ पर यहाँ पर दो sentence में जो चीज़ common है आपको इस पर focus करना है देखिए यहाँ पर O और O common है तो आपको इसी के उपर question पुछे जाएंगे जहाँ पर O connected है तो आप देखिए अब यहाँ पर पहला question क्या है पहला statement ने वो इस तरह से दिया गया है G greater than Y तो अब आप कैसे करेंगे देखिए यहाँ पर आप इसको इस तरह से कर सकते हैं क्या पुछा है G greater than Y अब आपको यह देखना है यह सही है या नहीं है तो देखिए यहाँ पर O यहाँ पर O एक जैसा है तो O जो है वो Y से छुटा है तो हम क्या करेंगे हम sentence के अंदर जो है जहाँ पर O है हम वो sentence वहाँ तक लिख लेंगे मतलब हम इस तरह से करेंगे देखिए अब हम क्या करेंगे देखिए यहाँ पर G है हमने यह जी को ले लिए उसके बाद हम क्या कर पर Y combine है, तो हम क्या करेंगे O के साथ अगर Y हमारा combine है तो हम O से आगे Y किस तरह से जाता है हम वो लेंगे, अगर O की position हम लेंगे तो O greater है और Y less है इस तरह से, अब देखें यहाँ पर यह जो इनके symbol के faces वो A की direction में है, यानि इनका जो connection है, यह उसी तरह से बनता है, यानि G greater than O O greater than Y, तो इसका मतलब G greater than Y, तो यहाँ पर यह सही है, अगर यह ऐस तरह से opposite direction में जाते थे, तो हम इसको नहीं define कर सकते थे, कि बड़ा है या चोटा है, अगर इनके faces A की direction में जा रहे हैं, तो जो भी वहाँ से conclusion निकल रहा है, आप उसको follow किजी, जैसे यहाँ से conclusion निकल रहा है, यह दो equal sign का मतलब होता है A की greater sign, तो G greater than यहाँ पर O आ जाएंगा, तो conclusion 1 यहाँ पर true है, अब S की और इसकी बात करते हैं, हम लोग यहाँ पर अब हम S के लिए देखेंगे, S के लिए क्या दिया गया है, दिखिए S के लिए दिया गया है, S जो है यहाँ पर इस तरह से आपको दीखनी रहा होंगा तो next conclusion S is small than or equal to F, तो दीखें F का यहाँ पर O से तालूक है और S का भी यहाँ पर O से तालूक है तो हम O को सेंटर में रखेंगे, हम O को इस तरह से सेंटर में रखेंगे, ओके, अब हमने O को सेंटर में रखेंगे, तो अब हम यह देखेंगे कि S का तालूक कैसा है, तो O जो है बड़ा है less than or equal to F तो बिल्कुल S देखिए यहाँ पर अगर हमने O को skip कर दिये तो same दो sign यहाँ पर हमको नज़र आ रहे हैं इस तरह से तो हम इसको ले सकते हैं less than and equal to F तो यहाँ पर conclusion number 2 जो है यह भी exactly correct है तो यहाँ पर हमारा option कौन सा होगा if both conclusion 1 and 2 are true ओके ओके दिखते हैं यहाँ पर हम W और S के बीच में कैसे connection निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर हम W ले लेंगे ओके यहाँ पर equal का sign अब देखिए यहाँ पर दोनों sentence को joint equal से हो रहा है ओके I equal to P तो I की जगा हम P ले सकते हैं P की जगा आए ले सकते हैं यहाँ दोनों में से किसी एक को लिखे तो भी चलेगा तो हम I को skip करते हैं हम P को लिखते हैं और आगे का sentence हम continue करते हैं इस तरह से ओके यह E और फिर यह greater than S तो अब आप अगर देखते हैं यहाँ पर तो सबके sign देखिए एक ही direction में जा रहे हैं तो इनके बीच में वही connection होगा यहनि W P से बड़ा है और W E से भी बड़ा है और W S से भी बड़ा है तो इसका मतलब यहाँ पर W greater than S तो इसे साबसे conclusion 1 जो है यहाँ पर हमारा correct हुआ ओके next conclusion देखते हैं next का है देखिए next S is equal to W तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो S is equal to W कहां से आ रहा है देखिए हमने पहले ही देख लिए कि यहाँ पर जब यह proof हो गया कि S जो है वो छोटा है W से तो इकवल कहां से आएगा तो conclusion 2 जो है यहाँ पर हमारा false तो इसके साबसे जो option आपको दिये गए थे solution है R less than or equal to C, C less than or equal to J and J and T R equal then T less than and equal to P, P greater than Q, Q greater than and equal to H तो अब यहाँ पर हम directly conclusion की तरफ जाएंगे क्या conclusion दिया गया देखिए R less than P, तो R देखिए यहाँ पर है P यहाँ पर है मतलब दोने equal के दोनों भी side में है तो अब हम क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर यह जो J और T है इनको हम common ले सकते हैं, मतलब J और T को हम A की consider कर सकते हैं बीच में से equal के sign हटा कर हम J oblique T ले सकते हैं मतलब हम इस तरह से ले सकते हैं R greater than C, sorry R less than or equal to C, C less than or equal to यहाँ पर हम J oblique T, मतलब दोनों में से कोई भी एक आ सकता है यहाँ पर, उसके बाद हम इस तरह से ले सकते हैं less than P, देखिए यहाँ पर यह तरह से हमारा जो है statement कुछ इस तरह से हमारा यहाँ पर बनेगा, तब यहाँ पर हमने क्या किए J और T को हमने A की consider की हम यह देखेंगे, जो symbols आपको दिये गए हैं वो symbols की position कैसी है, तो देखिए सब ही की position अगर आप देखेंगे तो एक ही direction में है मतलब इनके बीच में एक जैसा connection है मतलब sequence में चल रहा है कि यहाँ पर R less than C, C less than J या T और J या T less than P यहाँ पर इस तरहां से चल रहा है तो अब यहाँ पर R हम directly देखें इस तरहां से रख सकते हैं यहाँ पर R और यहाँ पर P बाकी के तीनों alphabet को हमने यहाँ से skip कर दिये तो same connection हुआ कि जो symbol है यह चीज आपको जाना बहुत जरूरी symbol का direction अगर एकी simt में जा रहा है तो आप उसको जो है valid बान सकते हैं मतब यहाँ पर R या तो equal है या तो फिर इसका मतलब क्या होता है यह दोनों एक साथ है equal या less है तो R या तो equal है या तो less है P से मतब equal और less दोनों में से कुछ भी हो सकता है यह तो correct हो गया 1 वाला के भाई R less than P यह correct हो गया नीचे क्या दिया गया P and R जो है यह equal है तो हो सकते है P and R equal भी हो सकते है क्योंकि sign ही इस तरह से दिया गया है less than and equal to का यानि less than भी हो सकता है और equal भी हो सकता है तो दोनों भी conclusion यहाँ पर जो है सही है तो इस तरहां से आपको देखी conclusion वाले यह जो inequality वाले question आपको इस तरह से यहाँ पर solve करना है बहुत ही आसान है बस आपको logic मालूम होना चाहिए आपको तरीके मालूम होना चाहिए कैसे solve करना है question को देखके आपको डरना नहीं है जो trick आपको बताई जा रही है उस trick के जरीए बहुत ही कम वक्त में आप ऐसे question को solve कर सकते है ओके next question देखी क्या है next question कुछ इस तरह से है देखिए same statement वाला question है 5 question कुछ पूचे गया है इस set के अंदर तो देखिए यहाँ पर same statement वाले inequality को बहुत जादा जिसे आज आज आपने मेरा अगर वीडियो देखे होंगे तो inequality को भी काफी जादा वेटेज जो है चार से पांच कुशन जो है टैट exam में भी दिये गए हैं तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखने रिसके सबसे आपको बनाना है ओके तो फिर अब यहाँ पर हम क्या करेंगे देखे statement क्या दिया गया है और less than or equal to o less than यहाँ पर सिफ less than a है equal वाला अगर sign यहाँ पर आया तो यह गलत होंगा अगर हम ऐसा बोलेंगे कि a और o equal भी हो सकते तो नहीं सिफ यहाँ पर less than वाला sign ने देखी यहाँ पर उसके बाद a less than and equal to अब a equal भी हो सकता है less भी हो सकता है m से यह sentence complete होगा नया sentence यहाँ पर देखे l is equal to d, d greater than or equal to a अब देखे यहाँ पर दो sentence अलग अलगे लेकिन इन में कुछ ना कुछ common जरूर होता है यहाँ पर a और यहाँ पर a common है अब सवाल भी है आपको ऐसा ही पूछा जाएंगा जहाँ पर यह a common वाली concept यूज होगी यह चीज़ आपको focus करनी है तो अब देखे क्या है conclusion क्या है r less than l आप देखे r इधर है l इधर है यहाँ पर तो अब हम कैसे इसको करेंगे तो देखे यहाँ पर भी a है यहाँ पर भी a है तो हम इसको अब भी combine कर देंगे इन sentence को जो है हम क्या करेंगे यहाँ पर combine करेंगे r जो है less than यहाँ पर देखे a है तो हम यहाँ पर a ले ले लेंगे बीच में का o हमने skip कर दिया r less than a क्योंकि sign का जो symbol का position है वो A की symptom में जा रहा है तो इसके लिए हम बीच में का O हमने skip कर दिया R less than A आप देखें यहाँ पर क्या कह रहा है A और Sorry Just a minute आप देखें यहाँ पर हम क्या करेंगे A जो है यहाँ पर A का D से क्या connection है तो देखें A D से कैसा है दिखिए A जो है D से छोटा है यहाँ पर हम लेंगे A D से छोटा है या equal है किसे D से लेकिन D और L equal है तो यहाँ पर मैं D की जगा oblique करके L भी ले सकती हूँ या तो हम directly D को skip कर देंगे हम D की जगा पर यहाँ पर directly देखेंगे तो R less than L तो बिल्कुल सही R जो है S से less दीखिए sign का position A की सिम्थ में आ रहा है तो conclusion 1 जो है यहाँ पर बिल्कुल सही है देखिए किस लिए मैंने ऐसे concept लिया आप इसको मैं एक बार फिर से आपको explain कर देती है अगर confusion हो रहा होगा तो देखिए यहाँ पर A A combine है तो इसके लिए A को हमने center में हम पहले ही draw कर देगे अब A के साथ हमको क्या क्या लेना है देखिए R और L का क्या relation है हम वो A के हिसाब से लेंगे तो R जो है वो A से छोटा है उके उसके बाद हम देखेंगे कि A के साथ actually यहाँ पर हमको सवाल में तो L पूचा है लेकिन A का connection तो D से है लेकिन D और L equal भी तो है तो इसलिए यहाँ पर हमने क्या करे इस हिसाब से हमने इसको equal और less करके यहाँ पर हमने L लिख दिये तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो R और L में क्या connection है तो यहाँ पर यह sign का position A की सिम्ट में जा रहा है मतब आर जो है छोटा है L से तो यह conclusion तो यहाँ पर correct हुआ अब हम second वाला लेते है second वाले में क्या है हम वो देख लेते है अब second क्या दिखेंगे D जो है यह greater than O है तो देखेंगे यहाँ पर O आया है यहाँ पर D आया है तो अब हम जो है यहाँ पर A के साथ D का connection देखेंगे क्या है और A के साथ हम O का connection देखेंगे क्योंकि A दोने में combine है तो देखेंगे हम यहाँ पर A को बीच में लिख लेते है इस तरह से अब देखे क्या कह रहा है यहां पर O जो है सबसे पहले हम यह देखेंगे कि D कैसा है तो देखे D जो है वो छोटा है इस तरह से D जो है बड़ा है इस तरह से sign देखे हम यहां पर नज़र आ रहा है उसके बाद हम O को रखेंगे तो O कैसा है A से O की तरफ भी देखी less का sign है तो A से छोटा है तो यहाँ पर आ जाएंगा यह O जो है A से छोटा इस तरहां से हम इसको put कर सकते हैं अब यहाँ पर क्या कह रहा है कि D जो है बड़ा है O से तो हाँ बिल्कुल भी देखी दोनों sign का जो face है वो A की जानिव है A की direction में है यहाँ पर इस तरहां से अगर हम देखेंगे तो O इस तरहां से है मतलब यह A की relation हो गया कि D जो है यहाँ पर O से बड़ा है तो इस सिसाफ से अगर हम देखेंगे तो conclusion दो भी यहाँ पर correct है next question देखी क्या है next question भी कुछ conclusion वाला ही question है question number 5 यहाँ पर हम इसको बोल सकते है तो देखी क्या है question number 5 देखी यहाँ पर जो state में दिया गए अब मैं यह read नहीं करती हूँ direct हम conclusion की तरफ जाएंगे तो आपको भी ऐसे ही करना है direct conclusion की तरफ जाना है h greater than t अब यहाँ पर हम देखेंगे के h यहाँ पर है और t जो है यहाँ पर है एक ही sentence में है दोनों भी तो इसलिए हम आसानी से इसको कर सकते देखिए यह t है उसके बाद कुछ इस तरह से sign है फिर s और ऐसे sign है और फिर h है तो देखिए यहाँ पर जो sign के faces है वो इस तरह से opposite direction में आगए तो इसलिए t और h के बीच में हम कोई connection यहाँ पर नहीं बता सकते कि greater है या less है तो इस रसाब से जो है यह conclusion 1 जो है यहाँ पर false हुआ उसके बाद हम देखेंगे c greater than or equal to q अब c और q कहाँ पर है हमको यह focus करना है चलिए देखिए c कहाँ पर है c यहाँ पर है और q यहाँ पर है आप इस रसाब से अगर हम देखेंगे तो यह j और t equal है तो हम इस sentence के अंदर sentence को हम इस तरह से कर सकते है c फिर यहाँ पर हम j a a t में से किसी एक को लिख सकते इसको join कर देंगे हम दोनों sentence को j a a t से join कर देंगे क्योंकि दोनों भी यहाँ पर equal है तो इसका मतलब यह एक continuous sentence हम इसको ले सकते हैं फिर यहाँ पर इस तरह से यह p आएंगा फिर इस तरह से यह q आएंगा देखिए अब हम यहाँ पर जो है symbol की position देखेंगे कैसी है देखिए यहाँ पर भी symbol की position opposite आ गई c और q के बिच में एक इधर ऐसे sorry ओके इस तरह से इस तरह से और फिर एक ऐसा position यहाँ पर आ गई यानि यह जो है दोनों भी opposite direction में है उनों का कभी भी तालमिल नहीं हो सकता तो इसके लिए हम नहीं कह सकते कि क्यों बड़ा है क्या चोटा है फिर इस ताप से यह बहुत इंकरेक्ट हो गया तो देखिए बिलकुल आसानी से आप ऐसे प्रिक के जरी जरीत करना है इसको डायक्लूजन पर चाहिए और स्टेक्मेंन में उसको चेक करी और इसी टाइप कर सेम आज पूछा चाह रहा है आज जो भी वीडियो देख रहा है अगर कल उनका पेपर है तो कमेंट करके जबरूर बताना कि यह जो को बताया गया है या इस वीडियों में जितने भी टाइप के कुशन बताए गए हैं इसकी वज़े से आपको हेल्प हुवी या नहीं हुवी या हमको थोड़ा और हमारी स्ट्राटेजी चेंज करने होगी तो प्लीज हमारी जो है हल्प जरूर करना आप ताके सब की हम हल्प कर सके तो देखिए य अब आप इसको पहले डी अरेंज कर लीजिए अगर आपको ये एक अरेंजमेंट सही हो जाता है तो इससे आपके तीन कोश्चन या चार मार्क जो है सिक्योर हो जाते है अब देखिए डी इस मदर ओफ एस क्या कह रहा है उपको डी जो है ये एस की मदर है हम यहाँ पर ले टी इस दा ब्रदर ओफ आर अब देखिए टी ब्रदर है इसके लिए इस पर प्लस का साइन लगा किसका ब्रदर है आर का तो इसको भी हम वल लाइन से होरिजॉन्टल लाइन से बताएंगे आर इस दा ओनली सन ओफ जे अब आर जो है वो यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई रीट करने में मैं फिर से इसको बता देती है आपको यहाँ तक सही था हमारा कि D is mother of S ओके यहाँ पर यह देखिए फिर से हम इसको सौल करते हैं कि कौन D कौन है mother है तो यह D mother है इसके लिए minus का sign किसकी mother है S की तो यह S नीचे आ जाएगा S is the sister of T अब S sister है किसकी sister है T की तो यहाँ पर S पर minus का sign आएगा यहाँ से मुझसे mistake हो गई थी T is mother है मैंने sister ले लिया था T is mother of R तो T mother है इसके लिए T उपर जाएगा Sorry mother है इसके लिए minus का sign आएगा किसकी mother है R की तो यहाँ पर यह R आजेगा R is the only son of J अब क्या कहे रहा है R जो है वो J का अकेला बेटा है तो R बेटा है only son है इसके लिए इसके पर plus आजाएगा अब J का बेटा है जब R की मा T है और J उसके जो है मतब R जो है J का बेटा है R की मा T है तो जाएसी बाते J जो है यहाँ पर T के husband होंगे तो इस तरह सी आपको समझ के connection करना होगा यहाँ पर T और J का कोई connection नहीं बताया गया लेकिन R के तुरू हमको पता चलता है कि जब R मा है और R जो है यह J का बेटा स्वरी जब T मा ह हो गई तो J जो हो जाएंगे उसके वालीद हो जाएंगे ऑके आर इस दो ऑनलिशन ओफ जैको यहाँ पर बेटी हो जाएंगी उनकी जै कि इस दर फादर फ्यू यू इसमेरेट टुके अब यू जो है यहां पर इसके husband अब देखे इस एक information के base पर आपको यहां पर बहुत तीन से चार question तो भी आपको solve करने अब main question हम देखेंगे how is J related to D अब देखे यहां पर D है just a minute यहां पर D है और यहां पर J है इन दोने में क्या connection है हमको यह देखना है तो बहुत ही आसाने आप देखे इस line से चाहिए यहां पर क्या कह रहा है देखिए S जो है okay D की बेटी है यह दोनों बहने हैं कौन दोनों बहने है S और T बहने बहने है यहां इसके भी यहां पर हम ले लेंगे इस तरह से just a minute यहां पर हम इस तरह से ले लेंगे यानि ये जो है T जो है ये D की बेटी है और J जो है उनकी बेटी का हस्बेन है तो J क्या लगा उनका Sun-in-law लगई तो यहाँ पर Sun-in-law कहाँ पर है देखिए Option number 2 में Sun-in-law है समझ में आए आपको T और S दोनों भी D की बेटिया हैं और J जो है ये T का हस्बेन है तो J कौन लगा D का उनकी बेटी का हस्बेन है तो Sun-in-law तो option number 2 यहाँ पर सही है यह आप जो मैंने figure draw की इसका आप screenshot लेजिए क्योंकि आगे के question में आपको काम आएगा यह आप इसको draw कर लीजिए और फिर आप मैं जो आगे के question बताती है उसको check करते जाए ओके तो इसको आप draw कर लीजिए आगे के question हम इसी के base पर solve करेंगे next question देखिए क्या है इसी information के base पर if r is the father of x अगर r जो है यह x के father है मतब यहाँ पर हम इसको अब एक नया extra हम add कर रहे हैं यहाँ पर ऊपर की information में यह नहीं दिया गया था ओके तो यहाँ पर हम x को ले लेंगे अब क्या कह रहा है if r is the father of x then how is k related to x तो k क्या लगा x का तो देखिए यहाँ पर how is k related to k और x का connection यहाँ पर हमको पूछा गया है तो क्या लगेंगे देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे के आर फादर है अप आर फादर है यहां पर और यह जो है यू जो है उनकी कौन लगी आर फादर है और उनकी बेहन जो है यहां पर यू है मतलब यह एक्स की कौन हुई एक्स की फूफी हुई और यह फूफी के जो है यह हस्बन है मतलब यह इसकी फूफा हुई तो हमको यहा पर जो है अंकल यानि चाचा मामा फुफा सबको अंकल कहते तो यहाँ पर यह इसके अंकल हुए तो इस हिसाब से हम देखेंगे तो आप उसको देखिए उसमें आपको समझ में आ जाएंगे कि कैसे आपको जो आगे के लेंदी कुश्चन सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो आप आपकी स्क्रीन को जूम आउट करिए क्योंकि यहां पर पूरा कोश्चन एक ही वीडियो में एक ही वक्त में आपको दिखना चाहिए इसके लिए मैंने साइस थोड़ा इसका जूम इन किया है तो आप अगर आपको नहीं का कुश्चन है बस पजल के लिए बहुत लोग परेशान थे तो यह कुश्चन जो है पजल से रिलेटेड ही कुश्चन है इस तरह के कुश्चन आपको पजल में पूछे जाएंगे देखिए क्या है सवाल सेवन बॉक्स जे के ल, M, N, O, N, P, R, K, सब्सक्राइब के ल, M, N, अब देखिए के ल, M, N, आप देखिए के ल, M, N, आप देखिए आप आपके हिसाब से पहले M और N की पूजिशन को पूट करिए, अब मैं यहाँ पर करके बताती हूँ, आपको किस तरह से आपको करना है, just a minute, इस तरह से हमने से बना लिए, ओके यह सेवन हमने यहाँ पर फ्लोर ले लिए, आप हमको क्या कह रहा है, देखिए, इस तरह से यह सवाल है, ठीक है, यहाँ से मेन है, just a minute, only two, देखिए, यहाँ से मेन है, only two boxes are kept between M और N, यानी, M और N के बीच में दो बॉक्से की जगा खाली है, तो हम क्या कर लेंगे, यहाँ पर आप कही से भी range करके उसको देख सकते हैं, अभी मैं directly यहाँ पर आपको बता पूरा question आप पहले read करिए, only two boxes are kept between M and N, the pencil box is kept immediately below M, यानी, M के नीचे आपको जगा होनी चाहिए, फिर आप M को एकदम यहाँ पर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि M के नीचे फिर जगा नहीं रहेंगे, आपको M के नीचे जगा चाहिए, आपको समझ में आ गया, यानी, M last नी इमिचिटली नीचे जो है, pencil box होंगा, and pencil box is kept, sorry, only two boxes are kept between pencil box and watch box, यानी, आप भी pencil box की position आपको ऐसी लेनी है, कि उसके बीच में आपको दो boxes रखने हैं, यानी, pencil box जो है, आप इधर भी नहीं ले सकते हैं, ठीक, इधर ले सकते हैं, इनके बीच में जो है, दो उपर की देना है, the diary box is kept immediately below the watch box, और जो diary box से वो कहा है, watch box के exact नीचे है, only three boxes are kept between diary box and J, अब जो diary box से उसके और J के बीच में जो है, सिर्फ तीन box से रख सकते हैं, the jewelry box is kept immediately above J, अब the jewelry box से वो जे के ऊपर है, O is kept immediately above K, अब O जो है वो K के immediately उपर है, O is not a pencil box, यहनि O जो है वो pencil box नहीं है, P is kept immediately above the cookies box, only one box is kept between P and the spoon, अब देखिए इसको कैसे solve करना है, मैं आपको इसका तरीका बताती हूँ, हम चलो sequences को रखते चलते, क्या कहरा है सबसे पहले देखिए, only two boxes are kept between M और N, यहनि M और N के बी M, इनके बीच में, sorry, two boxes की जगा चाहिए, तो M को थोड़ा मैं नीचे ले लेती हूँ, यहाँ पर हम लेंगे इसको M को, आप नीचे से भी इसको arrange करके देख सकते हैं, आप चाहिए, तो दो box एक साथ बना लीजिए, और आप फिर नीचे से M और N को arrange करके देखिए, एक सा M के बीच में दो होने चाहिए, तो यहाँ पर suppose मैंने M या N दोनों में से कुछ एक ले लिया, यहाँ पर और दो लोगों के ऊपर यहाँ पर भी M कुछ भी आ सकता है, यहाँ पर बाद में जो है, आगे की condition के साब से हम इसको exist कर सकते हैं, यहाँ पर भी M आ सकता है, और यह यहाँ पर भी M आ सकता है, नीचे भी, क्योंकि दोनों के बीच में हमको का तो exact M कहां पर है, N कहां पर यह हमको exact नहीं बता है, इस तरह से भी आप रख सकते हैं, तो आपको आसा नहीं होंगी इसको solve करने में, मतलब दोनों में से एक आपका exactly correct होंगा, क्योंकि यहाँ पर possibilities कुछ भी हो सकती है, तो इस तरह से आपने यहाँ पर suppose M है, हम इसको oblique करके यहाँ पर M कर देती हूँ, यहाँ पर oblique करके मैं N कर देती हूँ, कुछ भी आ सकता है, यहाँ पर color change कर देती हूँ, उसके बाद क्या कहे रहा है, देखिए यहाँ पे, the pencil box is kept immediately below M, यहनी यहाँ जो है, यह pencil box है, immediately below M कहे रहा है, मतलब यहाँ पर pencil box है, only two boxes are kept between the pencil box and the watch box, हम देखिए नीचे तो नहीं आ सकता, जो भी जिसकी भी बात हो रही है, watch box जो है, यह नीचे नहीं आ सकता है, इधर नहीं आ सकता watch box, क्योंकि watch box के और pencil box के नीचे कह रहा है, कि दो boxes की जगा खाली ह यहाँ पर, क्योंकि इनके बीच में हमको at least two box के जगा खाली होने चाहिए, तो हम नीचे की जगा नहीं ले सकते, क्योंकि नीचे जगा ही नहीं बची हमारे पास, okay, N is kept above the watch box, अब देखिए यहाँ पर M नहीं आएगा, फिर हमारा watch box के ऊपर N कह रहा है, तो इस हिसाब से यहाँ पर हमारा N है, watch box के ऊपर के floor पे, okay, समझ में आगे आपको इतना, आप क्या कह रहा है, दीकिए, the diary box is kept immediately below the watch box, अब diary box directly watch box के नीचे है, तो यहाँ पर यह diary आ जाएगा, D से मैं इसको लिख देती हूँ, D और, okay, D I से, okay, diary box is immediately kept below the watch box, यहाँ तो को गया, only three boxes are kept between the diary box and J आप देखिए, diary और J के बीच में, तीन आने चाहिए, तो देखिए, यहाँ पर हम उपर की जाएने तो आप J को नहीं ले सकते, क्योंकि उपर जगा ही नहीं बची, तो यह diary के नीचे जो है, वो J आएगा कही तो भी, तो कहां आएगा, क्या कह रहा है, देखिए, only three boxes are kept between the diary box and J, यह निए, तीन box हम नीचे जाएंगे, ओके, यानि यह one, यह two और यह three, यह three boxes छोड़ कर हम J जाएंगे, sorry, diary box कह रहा है न, diary box के तीन छोड़ेंगे, okay, sorry, तो देखिए, diary के बाद से हम यहाँ पर तीन छोड़ के जाएंगा, तो देखिए, one, two और three, यह three छोड़ के हमको J लेना पड़ेंगा, क्योंकि diary के नीचे तीन boxes की जगा, diary और J के बीच में तीन boxes की जगा होनी चाहिए, तो हमने J ले लिए, okay, उसके बाद क्या है कह रहा है, देखिए, the diary box is kept immediately below watch box, only three boxes are kept between the diary box and J, the jewelry box is kept immediately above J, यहाँ पर आ जाएंगा फिर jewelry box, यहाँ पर आ जाएंगा उसके बाद क्या कह रहा है, देखिए, O is kept immediately above K, अब देखिए, O जो है वो K के immediately above है, लेकिन K कहा पर है, यह अभी हमको नहीं पता हम इसको देख लेते चलो, O is not a pencil box, अब O जो है वो pencil box नहीं है, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे, तो अगर हम यहाँ पर के लेते हैं, क्य यहाँ पर इसकी पॉसिशन नहीं आ सकती हैं, क्यूंकि उह हमको कह रहा है, आगर O की पुसिशन आमें यहाँ पर इस वाले box में लेते हैं, तो O का मतलब हो गए, वो pencil का box लेकिन यहाँ साफ-साफ कह रहा है, क्यों यहाँ पर हमारे पास तो दो ही box बच बच गया है, कि कि हमने यहां ओकी position रखके देखे तो वो pencil ही आ रही है क्योंकि यहां पर ही दो लोगों की जगा खाली है तो उपर की side O आ रहा है और नीचे की आ रहा है तो यहां पर फिर pencil box हो जा रहा है तो हमको यहां नहीं लेना है मतलब यहां हम O लेंगे और यहां हम K लेंगे K के immediate ओपर O है ओके अबो के O is not a pencil box ठीक है हमने वहां नहीं लिए P is kept immediately above the cookie box अब पी जो है वो cookies के immediately above है तो पी की जगा कहां पर बची देखी यहां पर ही ले सकते हैं क्योंकि यहां पर हम cookies लेंगे और इसकी immediately above जो है यहां पर पी आ जाएंगा फिर इस तरहां से दिखिए आपको अगर पी is kept immediately above the cookie box only one box is kept between P and the spoon box तो P और spoon box के बीच में जो है एक ही जगा खाली मतलब यहां पर जो है यहां पर जो है यहां पर जो है एक ही जगा बची है आप हमारे पास ते जितने alphabet ते उसमें से कौन कौन सा हो गया था और कौन सा बच गया देखिए L अभी तक हमारा पुट न नहीं दीखिए कि कलर यहां पर एक कलर हमारा रहे गया तो यहां पर जो है यह कलर आ जाएगा तो दीखिए इस तरहां से यह arrangement आपका हो गया इसका साफ सुत्रा बॉक्स में आपको नीचे कुश्चन सॉल्व करते टाइम दे देती हो उसके बेस पर हमको कुश्चन सॉल्व उपर तो कुछ नहीं जा रहा है इस तरह से आपने M और N को इधर रख लिए तो आपको समन में आ जाएंगा कि यहां पर सब चीजे जो है इनकी नीची आ रहे मतलब M और N की पोजिशन कहीं तो भी उपर की जानिब है तो इस तरह से आपको क्लिक हो जाएंगा आप प्रक् कि एमिजटली अबों म के इमिजटली अबों सा है तो पोजिशन क्या है ओकी हमको यह बताना यहां पर तो क्या है तो अगर हम देखेंगे तो इन चार पांच आप्छ उप्शन में से आपको देखना है फॉर्स फॉम्दा टॉप तो टॉप से फर्स्ट वेगा नहीं सेकें तो आरेंज करने के कोशिश कीजिए पजल को आपको नहीं के लिए थी आपके प्रगवाएंज करने कि कोशिश कीजिए पॉसल को which of the following does not belong to the group, यह नि चार ऐसे इसमें से, जो एक तरहा का pattern follow करके group बना रहे हैं, और एक ऐसा है जो वो group को follow नहीं कर रहा है, तो वो कौन सा हमको वो देखना है यहाँ पर, अब यहाँ पर देखें, एन जो ही यह diaries को बता रहा है, नहीं बता रहा है, लेकिन फिर भी हम आगे पढ़ते जाएंगे, पी जो है, यह spoon को बता रहा है, के जो है, यह color को बता रहा है, तो दीकि यहाँ पर अगर हम देखेंगे, तो दीकि के और एन ने आपस में अपने जो है, बॉक्से चेंज कर दिये, के एन के color box था, और के का डाइरी था, दोनों का interchange हुआ, उसके बाद हम यहाँ पर यह देखेंगे, कि पी के साथ spoon है, क्या नहीं, पी के साथ jewelry है, spoon किस के साथ है, spoon यहाँ पर M के साथ है, तो P और M, M का तो कई जिकर ही नहीं, तो हम इससे ही समझ गए, कि यहाँ पर P के साथ, जो है, जो interchange होना चाहिए था, वो M होना चाहिए था, तो यहाँ पर M कही भी नहीं, तो P ही यहाँ पर अलग है, लेकिन फिर भी हम बागी के information को check कर लेते हैं, आप box को refer करिए, जो question में बता रहे हैं, और O जो है, यहाँ पर spoon को बता रहा है, तो अब हम यहाँ पर देखेंगे, कि L के साथ, जो है यहाँ पर इसका जो आप P नहीं आएंगा, इसका जो आप L आएंगा, क्योंकि L के साथ pencil ही है, लेकिन box इसने अपने, जो है, जो alphabet उन्होंने अपने box चेंज किये, लेकिन यहाँ पर जो है, L के साथ हमारे table में भी pencil ही आ रहा है, और यहाँ पर भी pencil ही दे रहा है, मतलब इसने change नहीं किया, तो यही बाकी में से अलग है, बाकी सब ने अपने box चेंज कर दिये, अप्शन नबर 40 का सही जवाब है, नेक्स वोचन देखेंगे, अपके और watch box के बीच में कितने boxes रखे गए हैं, तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे, तो कितने boxes रखे गए हैं, हम इसके बीच में देख सकते हैं, देखिए, more than three, नई, किसके बीच में पूच रहा है, के and watch box है, तो के और watch box के बीच में जो है, एक भी नई है, मतलब यहाँ पर none आ जाएंगा, इसका एक भी box दोनों के बीच में नहीं है, दोनों directly image it उपर watch box है, फॉरन उसके नीचे जो है, के है, जो के diary box है, तो इनके बीच में कोई भी box नहीं तो इसका none answer आ जाएंगा, तो इस तरहां से देखिए सवालों के जो जवाब यहाँ पर दे दिये गए, अब यहाँ पर देखिए, यह question जो है, इसको आप study करिए, और चाहे तो इसका आप solve करके देखिए, इसका यहाँ से डारेक्ली हमारी जो पोजिशन स्टार्ट हो रही है, तो हम इस हिसाब से इसको थोड़ा सा में उपर कर लिए ताके पूरा question एक साथ देखिए, ओके देखिए, क्या है, only three people sit to the left of N, यानि N के left में सिर्फ तीन लोग यहाँ पर बैठ सकते हैं, तो N के left में हम तीन लोगों की ही जगा रखेंगे, अब इस हिसाब से हम इनकी position लगाते हैं, कि N के left में तीन ही लोगों की जगा चाहिए, तो मतलब N यहाँ पर आएंगा, उसके बाद क्या कह रहा है दीकिए, आप थोड़ा सो zoom कर लिए अगर आपको question नहीं दिख रहा है, तो B seat second to the right of N, अब B जो है वो N के right में second number पर है, तो N के right में second number पर यहाँ पर यहाँ पर यह B आ जाएंगा, उसके बाद क्या कह रहा है देखिए, B seat second to the right of N, C seat third to the left of O, अब C जो है वो O के left में जो है, तीसरे number पर है, O is not the immediate neighbor of B, O जो है वो immediate neighbor नहीं है B का, यानि यहाँ पर भी नहीं आएंगा, यहाँ पर भी नहीं आएंगा, तो अब उसके O के साथ किसकी position दे रहा देखिए, O is not immediate, sorry, C seat third to the left of O, यानि O के left में तीन जगा खाली होनी चाहिए, तो O के left में अगर हम तीन जगा खाली अगर हम देखते हैं, तो कैसे आएंगा देखिए, यहाँ पर यह कुछ इस तरह से आएंगा, हमको यहाँ पर suppose हमने इधर O ले लिए, तो इसके side में 1, 2, कितने नमबर पर कह रहा हैं देखिए, C seat third to the left of O, तीसरे नमबर पर, तो 1, 2, 3, यहाँ पर यह C आजाएंगा, O does not seat of any extreme, क्योंकि O हमको कह रहा था कि किसी भी extreme पर नहीं है, यहाँ किसी भी किनारे पर O नहीं है, तो हम यहाँ पर नहीं ले सकते थे, और B के फॉरण बाजू में भी नहीं, तो इसलिए हमने यहाँ पर भी नहीं ले, इस हिसाब से आपको position रखनी है, उक्ये बाद क्या कह रहा है, देखिए, any extreme नहीं है, C and O face same direction, अब C और O की direction same है, लेकिन कौन सी है, यह भी हमको नहीं पता है, both the image neighbor of D face not, जो D है, उसके image neighbor क्या कर रहे हैं, not को face कर रहे है, D does not sit any of the extreme, यानि D जो है किसी भी किनारे पर नहीं है हमारा, ओके तो D या तो यहाँ आ सकता है, या तो यहाँ आ सकता है, दोनों में से कहीं भी आएंगा, तो हम देखते कहा आता है, person seating extreme ends are facing direction, person seating extreme end face opposite direction, जो भी extreme end पर बैटे हैं, वो opposite direction को face करेंगे, both the immediate neighbor of N face the same direction, और N के जो भी immediate neighbor है, वो exactly same direction को face करेंगे, if one neighbor face, sorry, A is अब दी कि यहाँ पर A और D के बारे में, और information दीगे, A sits second to the left of L, अब A जो है वो L के left में, L के left में जो है second number पर है, तो अब अगर मैं यहाँ पर L ले लूँगी, तो यहाँ पर A की जगा बच्री, A की लेकिन second number पर कह रहा है, तो इस हिसाब से हमको L कहाँ लेना पड़ेंगा, देखिए, हमको L जो है यहाँ पर लेना पड़ेंगा, यहाँ पर मैं L लूँगी, तो जब उसके बाद second position पर left में, sorry, right में A is second to the left of L, हाँ, L के left में जो है, यहाँ पर हमको, sorry, just a minute, यहाँ पर मैं A ले लूँगी, तो इसके जो left में हमको second number पर L के लिए जगा मिल रहें, अगर मैंने यहाँ पर A लिया होता, तो इसके left में already B मौझूद था, तो हम यहाँ नहीं ले सकते, तो इसे साफ से आपको situation रखे देखनी है, तो A हमने यहाँ पर लिये, तो इसके left में हमको L के लिए जगा मिल गई, अब एक ही चीज़ बजगे मारे पास D, अब इनकी position आप जो उपर दिया गया है, उसके साफ से north, south वगेरा जो हैं, आप अब इनकी position देखिए कौन सी किसकी position है, अब क्या क्या position हैं देखिए, does not see and O face the same direction, both the immediate neighbor of D face not, यादि immediate neighbor जो वो north face कर रहे हैं, just a minute, तो यहाँ पर immediate neighbor of, क्या कर रहे हैं, देखिए, just a minute, both the immediate neighbor of D face not direction, याँ पर यहाँ पर यह D की immediate neighbor जो हैं, यह not direction, अब उसके बाद हमको आगे बोला गया था, जो extreme end पर उनकी जो direction है, वो opposite यह नि एक north में तो एक side में, अब A north में हो गया, तो L क्या हो गया, south में हो गया, परसन सीटिंग एड़ एक्स्रीम एंड फेसिंग हो गया हमने देख लिए, both the immediate neighbor of N face the same direction, याँ जो immediate neighbor है, N के वो same direction face कर रहे हैं, अब यहाँ पर हम देखें हैं, कि N जो है यह north में था, क्योंकि center में था, if, A sits second to the left of D, D faces the direction opposite to L, अब D की जो direction थी, कि वो L के opposite में थी, D faces A sits second to the left of L, D faces a direction opposite to L, यह निए D की जो direction थी वो L के opposite में थी, तो L का दीके L जो है यहाँ पर south की तरफ position है, तो D की position कहाँ पर हो जाएंगी, north की तरफ हो जाएंगी, ओके इतना हो गया, अब इसके बाद हम आगे और सब की direction देख लेते हैं, हम फिर से एक बार revise करेंगे, B sits second to the right of N, C sits third to the, यहाँ पर नहीं दिया गया, not immediate, O does not sit in any of the extreme, and end of the line, C and O face the same direction, अब C and O, same direction को face कर रहे हैं, both the immediate neighbor of D faces not, D की immediate neighbor ने not face किया, हमने देख ली, opposite direction ठीकी, यह भी देख लिया, both the immediate neighbor of N, अब देखी, both the immediate neighbor of N, faces the same direction, यानि उनकी direction exactly same है, लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखी, इनकी direction हम same लेंगे, तो इनकी जो direction हैं, वो कैसे लेंगे, हम south direction लेंगे, okay, both the immediate neighbor of N, faces the same direction, okay, A sits second to the left of D, D faces the direction opposite to L, okay, and D faces, ठीकी, यह सारी चीज़ें हमारी हो गई, अब हमको जो है, O की direction लेनी है, तो O के बारे में कहां गया था, कि C and O faces the same direction, तो C and O, तो C की जो position हैं, वो south में है, तो O की position भी कहां पर हो जाएंगी, south में हो जाएंगी, तो इस तरहां से आप अगर देखेंगे, तो north की तरफ कितने हैं, 1, 2, 3 and 4, north की तरफ है, 1, 2, 3 and 4, जो हैं यहां पर, south की तरफ है, तो इसका आप एक screenshot ले लीजिए, थोड़ा मैंने fast बताया, क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो रही थे, और हमको fast ही इसको solve करके देखना है, तो इस तरहां से आप इसको एकदम fast में, पहले सब position रखने के बाद, अगर north south को confusion है, तो पहले पूरी position रख लीजिए, आप according to north face के हिसाप से, और फिर उनको जो है faces आप change करिए, इसका screenshot ले लीजिए आप जिल्दी से, मैं इसका आगे का फिर question आपको करवाती हूँ, सवाल दीकी के, how many people sit exactly between B and O, B और O के बीच में exactly कितने हैं, तो यहाँ पर B है, यहाँ पर O है, 1, 2, 3, तो यहाँ पर 3 कहाँ पर option number 5 है, तो option number 5 इसका सही जवाब हूँ, next question दीकी, who among the following represent the immediate neighbor of the person sitting at the extreme end of the line, यहने जो extreme end पर वेटे जिसे M और L, इनकी immediate neighbor की जोड़ी कौन सी है, तो यहाँ पर D है और यहाँ पर O है, तो option number 1 जो है इसका सही जवाब हूँगा, next question दीकी, who among the following face north, तो हम north कौन face कर रहा है, A, L, O, N, C में से, तो हमने देखे थे के end यहाँ पर north face कर रहा था, तो figure आप चाहे तो उपर देख लीजे एक बार, तो end यहाँ पर इसका सही जवाब हूँग, option number 4, next question दीकी, which of the following is true based on the given arrangement, given arrangement के इसाब से कौन सा यहाँ पर true है, ओके आपको यह देखना है, तो अब इसके लिए आप table follow कीजिए, मैं इसका directly आपको answer बता देती हूँ, क्या answer इसका क्या है, और आप जो है table जो बताया गया है, वो आप यहाँ पर refer करिए, तो which of the following, okay, तो कौन सा यहाँ पर सही है, हमको यह बताना है, तो मैं directly answer बताती हूँ, M seat at the one of the extremant, हमने देखे थे कि M और इस साइट से क्या था, ल, दोनों भी extremant परते लास्ट परते, तो पांच वाइस को option सही होँगा, आप इसके लिए बाफ figure को refer करिए, नेक्स कोशन देखी क्या है, नेक्स कोशन है, who among the following seat second to the right of C, यानि C के right में second number पर कौन था, तो हमने इसका भी figure देखे थे, कि C के right में second number पर कौन था, A तो option number A जो है, यहाँ पर इसका सही जवाब होगा, तो इस तरहां से दिखिए, यह सारे question जो है, हमने setting arrangement से related, इसमें linear भी देखे, हमने circular भी देखे, हमने puzzle देखे, हमने inequality देखे, English के कुछ question देखे, कैसे पूछे जा रहे है, तो इसके साब से आपको एक idea आ जाएगा, कि कल जो paper होने वाला है, वो किस तरह से होगा, और क्या level के किस हिसाब से question पूछे जा रहे हैं, तो आप उस हिसाब से आपका mindset करके जाएगे, relax रहे हैं, अगर, ओके, तो देखे, कल के लिए आपको, जिनका भी कल paper है, उनके लिए best wishes, और देखे, इस strategy के हिसाब से आप जाएगा, इस तरह के question आपके सामने आ सकते हैं, इसे साब से आपका mindset करके जाएगे, relax रहे हैं, बिल्कुल भी आपको वहाँ पर confused नहीं होना है, आपके study हो चुकी है, आपको सब कुछ आता है, आपको sitting arrangement का basic आता है, ठीक है, पॉजल और sitting arrangement यहीं की तरह के question है, पॉजल में भी हमको sitting arrangement भी हमको position वगएरा दी जाती है, उसके साब से हमको arrange करना है, और पॉजल में भी same वही चीज़े हैं, आपको यह आता है सब कुछ, लेकिन बस आपको relax रहना है, जितने भी review आ रहे हैं, तो वो review देखकर आपको motivate होना है, तो दीखे, मैं मेरी पूरी कोशिश करूँगी, कि इस type के question में रोजाना आपको लेकर हो, ताकि आपकी practice हो जाए, आज हमने एक paper देखे, और जो type के question रहे गए हैं, जैसे direction से related कैसे question आ सकते हैं, और भी जो topic रहे गए हैं, इंशालाब मैं कोशिश करूँगी, कि मैं उनको भी cover करूँ, कि किस type के question जो IBPS पूर सकती है, आज जो मैंने cover, जो question करवाए हैं, यह according to IBPS pattern है, तो ऐसे ही question आपके सामने आने वाले, दिखे, जो basic चीज़ें आपको आती वही, तो use करना है आपको, और कुछ भी नहीं, लेकिन उसके base पर थोड़ा सा lengthy question आपको solve करना है, तो बिल्कुल question को आप skip मत करिए, कोशिश करिए solve करने की नहीं होता है, तो इसको skip भी किस तरह करिए, कुछ ना कुछ एक option आप select करिए, अगर suppose आपको कुछ लगता है, कि ये time consuming है, मैं इसको solve कर सकती हूँ, या कर सकता हूँ, तो आप क्या करिए वहाँ पर, उसको select करके mark for review करिए, और फिर आगे बढ़िए, वैसे ही उसको only mark for review मत करिए, उसको select करिए और फिर mark for review करिए, और इस तरह से हर एक question को attempt करने के कोशिश कीजिए, लास्ट का जो 20 minute बसते हैं आपके, 20 minute पहले पहले जो solution है आपका वो आप end कर दीजिए, और उसके बाद जो आखरी के 20 minute होते हैं, उसमें आपके जितने भी question रहे जाते हैं, सब को जो है आप कोई ना कोई option select करके आईए, बिल्कुल भी question छोड़िए, मतलास्ट के 20 minute पहले बिल्कुल कोई question को solve करने की कोशिश मत कीजिए, जितने question रहे गए हैं बस उनको अंदाजन आप tick करके आ जाईए, लेकिन हर question को attempt करिए, उसमें से कुछ ना कुछ तो question आप solve करने बैटेंगे तो 2 से 3 question आपके solve होगे, लेकिन अगर जो आपने बचे question 20-30 अगर उसको आपने tick कर दी, उसमें से 5-10 सहीं आगए तो उतना आपका फायदा हो जाएगा, बस यही strategy आपको रखनी है, डरना नहीं है, अच्छे से paper देना है, सारे documents आथ में लेकर जाना है, नाम में changes है, तो affidavit लेकर जाएगे, गैजट लेकर जाएगे, आपका original ID proof लेकर जाएगे, तो उमीद करती हूँ, आज की वीडियो सबको अच्छी लगी होगे, जिनका कल paper है, वो ज़रूर पूरी वीडियो देखिए, और नेक्स वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए, तब तक के लिए लिए आफिज, मम्मी,